दोस्तों, हम सभी के जीवन में मुश्किलें आती हैं, कठिनाइयों का दौर आता है। कुछ लोग इन मुश्किलों में फंसकर टूट जाते हैं और दुनिया की भीड़ में गुम हो जाते हैं। वहीं कुछ लोग मुश्किलों का डटकर सामना करते हैं और वो मुश्किलों को हराकर अपने सपनों को पूरा करते हैं और दुनिया के लिए एक मिसाल बन जाते हैं। ऐसी ही एक मिसाल पेश की है चंडीगढ़ के chotu sharma ने, जिन्होंने आगे बढ़ने की ललक में दिन भर एक कंपनी में चपरासीगिरी की और रात को भूखे पेट जगकर पढ़ाई की। आज यही chotu sharma चंडीगढ़ में 2 सॉफ्टवेयर कंपनियों के मालिक हैं और वहां इन्हें गुरु ऑफ माइक्रोसॉफ्ट टेक्नोलॉजी के नाम से बुलाया जाता है। हिमाचल प्रदेश के गांव में जन्मे छोटू ने सरकारी कॉलेज से BA पास तो कर लिया, लेकिन इस डिग्री के बल पर उसे कोई नौकरी नहीं मिली। नौकरी की तलाश में वह चंडीगढ़ जा पहुंचा, लेकिन वहां भी बिना किसी व्यावसायिक कोर्स किए कोई नौकरी देने को तैयार नहीं था। तब छोटू ने फैसला किया कि वह कंप्यूटर कोर्स करके कंप्यूटर के बल पर ही अपना कैरियर बनाएगा और उसने एक स्थानीय कंप्यूटर सेंटर एपटेक में कंप्यूटर क्लास ज्वाइन कर ली। लेकिन वहां की फीस भरने के लिए उसके पास पैसे नहीं थे, तो उसने उसी कंप्यूटर सेंटर पर चपरासी की नौकरी करने का फैसला किया। उसने किसी तरह अपनी सैलरी से कंप्यूटर क्लास की फीस तो जमा कर दी, लेकिन खाना खाने के लिए उसके पास पैसे नहीं हुआ करते थे, जिससे कई बार उसे भूखे पेट सोना पड़ता था। दरअसल वो जानता था कि गांव में तंग हालातों में जी रहा उसका परिवार उसकी कोई मदद नहीं कर पाएगा, इसलिए वो अपनी तंगहाली की खबर अपने घर वालों को नहीं बताता था। वो दिन भर कंप्यूटर सेंटर में चपरासी का काम करता और रात को जगकर पढ़ाई करता, और जैसे ही कोई कंप्यूटर खाली मिलता वह अपने कोर्स की प्रैक्टिस शुरू कर देता और वहां प्रैक्टिस कर रहे छात्रों को भी कंप्यूटर कोर्स की बातें सिखाता। इस दौरान वह कंप्यूटर टीचिंग में भी माहिर हो गया था। साल बीता और उसके साथ दो अच्छे काम हुए। एक तरफ उसने Microsoft certified software developer course पूरा किया और दूसरी तरफ उसे एपटेक कंप्यूटर सेंटर में ही बतौर फैकल्टी टीचर छात्रों को पढ़ाने का प्रस्ताव मिला और उसने तुरंत इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया। शाम के समय वह फैकल्टी के तौर पर एपटेक में क्लास लेता और दिन में कई छात्रों के घर जाकर ट्यूशन लेता, और इसी दौरान उसने अपनी पहली कमाई से साइकिल खरीदी। उसके बाद 2002 में उसने जॉब छोड़कर अपना खुद का इंस्टीट्यूट खोलने का फैसला किया और अपने बचत के पैसे से कंप्यूटर खरीदा और 2 कमरों के किराए के फ्लैट में अपना खुद का कंप्यूटर इंस्टीट्यूट शुरू किया। और 6 महीने में ही उसके इंस्टीट्यूट में 100 से ज़्यादा स्टूडेंट आने लगे, जिससे उसे और कंप्यूटर खरीदने पड़े। और देखते ही देखते छोटू का संघर्ष और मेहनत रंग लाई और कम ही समय में .NET की टीचिंग में उसका नाम चंडीगढ़ में छा गया। और उसके बाद 2007 में उसने चंडीगढ़ में कई जगह cs infotech के नाम से इंस्टीट्यूट खोले, जिसमें हजारों स्टूडेंट कंप्यूटर शिक्षा ले रहे हैं। और छोटू के अधिकतर छात्रों को 500 करोड़ टर्नओवर वाली कंपनियों में अच्छे खासे पैकेज पर नौकरी मिलती है। 2009 में छोटू ने मोहाली में जमीन खरीदकर खुद की software company cs soft solution खोली जो बड़ी बड़ी कंपनियों को सॉफ्टवेयर सेवाएं मुहैया कराती है। chotu sharma के संघर्ष और मेहनत के चलते 2007 में हिमाचल प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने उन्हें हिमाचल गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया।